जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं, भारत सरकार टकसाल की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया और ये नोटिफिकेशन के अंतर्गत आपको जानकारी देने वाले हैं किन किन ट्रेड के छात्र अर्थात आईटीआई पास छात्रों के लिए ये वैकेंसी निकल के आ रही है, तो किन किन ट्रेड के छात्रों के लिए इसमें मौका दिया जा रहा है सरकारी नौकरी का फॉर्म भरने के लिए। ये जो आपकी टकसाल है, इसमें जो आपका होता है जो मुद्रा निर्माण है उसका कार्य किया जाता है और इसी में आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसे कि आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं। यदि पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर जो यहाँ पर जो नोटिफिकेशन जारी किए गए थोड़ा सा ब्लर है, लेकिन आप ध्यान से देखने की प्रयास कीजिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको इसका डेट दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप पढ़ेंगे नोटिफिकेशन में तो ओपनिंग डेट आप website link for online registration for submission of application जो यहाँ पर रखा गया है, यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं उनतीस दस दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है। और इसकी क्लोजिंग डेट की बात करें तो उनतीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक अर्थात उनतीस नवंबर दो हज़ार बाईस तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और जो इसका एग्जाम कराया जाएगा, यहाँ पर देखिए जो इसमें लिखा गया है tentative date of online examination with will be conducted online at selected जो यहाँ पर सेंटर और यहाँ पर जो सेंटर मैपिंग के अंतर्गत जो यहाँ पर एग्जाम आपका जो जारी कर दिया जाएगा वो दिसंबर से जनवरी माह तक आपका जो है यहाँ पर आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा दो हज़ार तेईस में, इसको ध्यान रखिएगा। अब इसके नोटिफिकेशन में बात करते हैं किन किन ट्रेड के छात्रों के लिए इसमें मौका दिया जा रहा है। सबसे पहले यहाँ पर पोस्ट आप देख लीजिए, जिसमें यहाँ पर पोस्ट निकाला गया है जूनियर टेक्नीशियन, जो कि यहाँ पर और ट्रिमर के अंतर्गत यहाँ पर निकाला गया, जिसमें सीएनसी ऑपरेटर लेवल यहाँ पर वन के अंतर्गत आपका ये पोस्ट है। और इसमें आपको जो सैलरी दी जाएगी अठारह हज़ार सात सौ अस्सी रुपये से स्टार्टिंग है और इसमें सड़सठ हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये तक आपको इसमें पेमेंट दिया जाएगा। इसमें यदि वैकेंसी की यहाँ पर सीट की बात करें तो टोटल यहाँ पर तीन सीट आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, प्लस आपके पास यहाँ पर ट्रिमर से आपका जो होना चाहिए आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए, चाहे आप एनसीवीटी है या एससीवीटी है। इसमें टर्नर है, ध्यान रखिएगा ट्रेनर नहीं है, टर्नर रखा गया है। और यहाँ पर आप देखिए थोड़ा सा नोटिफिकेशन ब्लर है, लेकिन आप देखने का प्रयास करेंगे तो सही से आपको दिख पाएगा। एज की यहाँ पर बात करें तो अठारह से पच्चीस वर्ष के जो छात्र हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें जो सिलेक्शन रखा गया है वो आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के थ्रू आपका इसमें जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन के अंतर्गत आपका इसमें सिलेक्शन होगा, मतलब कि इसमें आपको सीबीटी एग्जाम देना पड़ेगा। दूसरे नंबर पर आप देखेंगे तो जूनियर टेक्नीशियन मैकेनिस मशीनिस्ट के अंतर्गत देखने को मिल जाएगा। और तीसरे नंबर पर आपको जूनियर टेक्नीशियन जो कि यहाँ पर आपको फायरमैन के अंतर्गत देखने को मिल जाएगा, जो कि लेवल वन की ये भी आपका वैकेंसी है। सब में आपका आईटीआई का यहाँ पर सर्टिफिकेट मांगा गया है। और ध्यान रखिएगा इसमें एनसीबीटी भी चलेगा या एस से आप आईटीआई किए तो भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पे आप देखेंगे तो यहाँ पर जूनियर टेक्नीशियन जो कि वेल्डर के छात्रों के लिए, फाइव नंबर पे आपको जूनियर टेक्नीशियन मैकेनिकल के छात्रों के लिए देखने को मिल जाता है और सिक्स नंबर पे आप यहाँ पर देखेंगे तो जूनियर टेक्नीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और सेवन नंबर पे आपको यहाँ पर लैब असिस्टेंट के अंतर्गत देखने को मिल जाता है और एट नंबर पे आपको सब स्टेशन ऑपरेटर के अंतर्गत देखने को मिल जाता है। नीचे आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको सुपरवाइजर के अंतर्गत देखने को मिल जाता है जो कि ये आपका नाइन नंबर पे है। तो टोटल यहाँ पर नाइन आपका पोस्ट है जिसमें आपको बहुत सारे सीट देखने को मिल जाती है खाली, जिसमें आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। सब में आप यहाँ पर क्वालिफिकेशन देखेंगे तो आपको जो देखने को मिल जाता है इसमें full time ITI course complete यहाँ पर मांगा गया है, जो कि आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। जिस पोस्ट पर आप अप्लाई कर रहे हैं, जो ट्रेड इसमें मांगा गया उस ट्रेड से आपका कंप्लीट होना चाहिए। और उम्र जो है सब में यहाँ पर आपका सेम है, अठारह से पच्चीस वर्ष के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें ध्यान रखिएगा आपका ऑनलाइन एग्जाम किया जाएगा, इसमें ऑफलाइन एग्जाम नहीं किया जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है। इसमें एक पोस्ट ऐसा है जिसमें अब बीटेक और यहाँ पर जो छात्र इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी से यहाँ पर डिप्लोमा कंप्लीट कर चुके हैं, बैचलर डिग्री उनके पास है, वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, जिनको सत्ताईस हज़ार छः सौ रुपये पेमेंट शुरुआती में दिया जाएगा और पंचानवे हज़ार नौ सौ दस रुपये तक इसमें आपको पेमेंट दिया जाएगा, जो कि ये आपका जो पेमेंट होगा लेवल वन के अंतर्गत आपको पेमेंट दिया जाएगा। इसमें ध्यान रखिएगा सभी जो यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है आपको फॉर्म भरते समय सारे डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करने हैं, जिसे आप अदर फॉर्म को अप्लाई करते हैं सेम आपका ये भी प्रोसेस रखा गया। और ये फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है उनतीस दस दो हज़ार बाईस से और फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है वो उनतीस ग्यारह दो हज़ार बाईस है और दिसंबर से जनवरी माह में आपका जो है एग्जाम करा दिया जाएगा। कोई कंफर्म यहाँ पर डेट नहीं है, लेकिन यहाँ पर मंथ कंप्लीट कर दिया गया कि दिसंबर से जनवरी के माह में जो आपका है एग्जाम कराया जाएगा। ये जो फॉर्म है आप भर सकते हैं जो कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से, जिसका link आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और कोई भी आपको अदर जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा।